दोस्तों, ये ट्रैप मैंने जस्ट अभी बांधा है, मुश्किल से एक मिनट हुआ होगा। और आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा जूम करके बताता हूँ, मक्खियाँ देख लीजिए आकर्षित होनी शुरू हो गई है इसकी खुशबू से। और देखिएगा आप, हम्म, थोड़ा ये मक्खी देख रहे होंगे आप, मतलब इसकी खुशबू से। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं कन्हैया धाकड़, आप देख रहे हैं Gangeshwar jahar mukt jaivik kheti यूट्यूब चैनल पर खेती से जुड़ी जानकारियाँ। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही अहम होने वाला है, बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि हम जो खेती के अंदर मेहनत करते हैं, और आज का वीडियो विशेष करके जो फल सब्जियों की खेती करते हैं ना, साग सब्जियों की खेती करते हैं, उनके लिए विशेष बहुत ही खास होने वाला है। क्योंकि जितनी अपन मेहनत करते हैं, ज़मीन को हकाई जोती करके, बीज रोपाई करके, फसल को तरह तरह के खाद बीज देकर, तो समय पर पानी पिलाकर बड़ी करते हैं, और जब फसल लेने का समय आता है ना, उस समय फसल बिगड़ जाए ना, तो सारी मेहनत पानी में चली जाती है, हम चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकते। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए आज, और बहुत खास वीडियो होने वाला है। दोस्तों आज बात करेंगे अपन frut fly के बारे में, और इसका मैं प्रमाण दूंगा आपको कि कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही है और किस तरह से इससे बचा जा सकता है, इसका जीवन चक्र क्या है, इसके क्योंकि जहाँ तक अपन इसके लिए बारीकी से जानकारी नहीं लेंगे ना, तब तक इसको समझ नहीं पाएंगे ना अपन, तब तक इसके इलाज संभव नहीं कर, संभव हो ही नहीं सकता है। क्योंकि हर चीज़ को किसी भी रोग का निदान के लिए उसके बारे में विस्तृत जानकारी होनी ज़रूरी है। तो दोस्तों फल सब्जी हमारे जीवन में बहुत ही अहम हिस्सा रखती है और स्वास्थ्य पे बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। इसमें विटामिन, खनिज लवण आदि की आपूर्ति होती है। बागवानी फसलें कृषि आमदनी का प्रमुख स्रोत है, परंतु इन पर लगने वाले कीटों का समय से प्रबंधन न किया जाए तो उत्पादन घटने के साथ साथ ही गुणवत्ता में भारी कमी आ जाती है। साथ ही दोस्तों इसमें फल सब्जियों में, बागवानी में फल मक्खी का बहुत ही ज़्यादा प्रकोप होता है और इन सारे चीज़ों के लिए ये बहुत ही हानिकारक कीट है। और ये कीट सारे पूरे भारत के अंदर पाया जाता है, ऐसा नहीं कोई विशेष किसी एरिया में पाया जाता है, ये पूरे ही भारत के अंदर पाया जाता है। फल मक्खी लगभग दोस्तों सभी प्रकार की फल सब्जियों को नष्ट करती है, जिसमें किसानों को काफ़ी आर्थिक हानि उठानी पड़ती है। तो दोस्तों थोड़ी सी जानकारी अपन फल मक्खी के जीवन चक्र के बारे में ले लेते हैं। दोस्तों वयस्क फल मक्खी लगभग सात मिली सात मिमी लंबी होती है, मतलब छोटे आकार में होती है, जिसका सिर उदर पीले भूरे रंग का तथा वक्ष काला या पीला पाया जाता है। वक्ष उदर वाले भाग पर गहरी धारियां होती है, इसके पंखों पर भी गहरी धारियां होती है। अंडा देने से पूर्व दोस्तों, अंडे देने से पूर्व फल मक्खी भली प्रकार से निरीक्षण करती है। मक्खी अपने जननांग को, जो अंडे देने की प्रक्रिया होती है ना, तो जननांग को फल के अंदर गड़ाकर प्रवेश कराकर एक छोटा सा गड्ढा, एक छेद बनाती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में <clears throat> उसके अंदर पाँच से लगाकर लगभग बारह अंडे देती है। लगभग चौबीस घंटे के बाद अंडे से पीलू या एक छोटा बच्चा कह सकते हैं अपन, वो निकलते हैं जो फल के गुद्दे को खाकर उसके अंदर कीड़े मतलब सड़न पैदा करने शुरू कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद में फल या तो गिर कर नीचे गिर जाते हैं और यदि कोई मजबूत रहने वाला फल है तो वहीं पर वो सड़ना शुरू हो जाता है। और दोस्तों, जब फल रहता है ना, वो ज़मीन पर गिरता है ना, तो उसके अंदर जो प्यूपा होता है फिर वो ज़मीन के अंदर वहीं से फिर इसका जीवन चक्र चल जाता है। तो दोस्तों, फल मक्खी आम के जो फल होते हैं ना, उनमें लगती है, बेर में लगती है, अमरूद में लगती है, पपीता में लगती है और लौकी में लगती है, तिरुई में लगती है, परवल में लगती है, तरबूज में लगती है, खरबूज में लगती है, ककड़ी में लगती है। तो दोस्तों, जो जितने भी तरह के अपने फल सब्जियां हैं ना, और खाने जैसे फल रहते हैं, पपीता होता है, पपीता में लगती है, पपीता में पकने के बाद में लगती है, कच्चे में नहीं लगती। अमरूद में जब छोटे होते हैं उसमें अंडे दे देती है। इसी तरह आम के जो फल होते हैं ना, उनमें भी अंडे दे देती है। तो दोस्तों, <clears throat> जितने भी कद्दू वर्गीय फल और सब्जियां जैसे करेला, लौकी, तरबूज, खरबूजा, परवल, खीरा, ककड़ी, आम, पपीता, इन सारी चीज़ों में ये कीट प्रमुख रूप से प्रभाव डालता है। और ये लगभग लगभग बारह महीना इनका चलता रहता है सिस्टम, मतलब इनका कोई सीज़न नहीं है। और दोस्तों, ये अधिकतर झुंड रूप में पाई जाती है, कोई एक आध फल मक्खी अलग से नहीं रहेगी, इनका पूरा पूरा झुंड मिलेगा। और दोस्तों, ये किस तरह से नुकसान पहुंचाती है, मतलब अपन फसल को समझ नहीं पाते। जब फसल लेने की समय अवधि आती है ना, उस समय तक फल खराब होना शुरू हो जाता है। और इसका जो प्रकोप होता है ना, वो एक महीने डेढ़ महीने पहले हो जाता है, क्योंकि इसका जो जीवन चक्र है दोस्तों, वो पच्चीस दिन से लगा के पैंतीस दिन का, सॉरी पच्चीस दिन से लगा के पैंतालीस दिन तक लगभग रहता है। तो ये अंडे पहले दे देती है, तो सड़न इसके बाद में अपने आप जब अपने सब फल सब्जियों भी है जो पकने की कगार पे होते हैं ना, उस समय अंदर कीड़े मिलेंगे अपने को और सड़े हुए फल मिलेंगे। तो दोस्तों, इसका अटैक लगभग एक डेढ़ महीना पहले हो जाता है। अब दोस्तों बात करेंगे अपन इनको नियंत्रण कैसे करें। तो फल मक्खियों के सफलतापूर्वक नियंत्रण हेतु इनके जीवन चक्र की सभी अवस्थाओं को नष्ट करना आवश्यक है।
<clears throat> इनके अंडे और मैगट पिल्लू, जिनको पिल्लू बोलते हैं, फल सब्जियों के अंदर एवं प्यूपा भूमि के अंदर पाए जाते, ज़मीन के अंदर पाए जाते हैं। व्यस्त फल मक्खियाँ अत्यधिक क्रियाशील होती हैं तथा रसायनों का प्रयोग करने पर उड़ जाती है। दोस्तों, जब अपन दवाई का स्प्रे करते हैं तो उस समय ये उड़ के उसकी गंध से, उसके इफेक्ट से वो भाग जाती है, तो इनका दवाइयों को ज़्यादा असर इन पर नहीं पड़ता है, क्योंकि जो गंध, जो जो भी दवाई स्प्रे करते हैं अपन ना, वो लगभग लगभग हल्की कोई कोई अपनी गंध रखती है, हर रासायनिक अपना गंध रखता है, तो उसके गंध से ये उड़कर भाग जाती है। और दोस्तों, उस समय तक ये भागने के बाद में जब इस दवाई का स्प्रे में कॉन्टेक्ट में नहीं आएगी, खाने में नहीं आएगी, तो स्वाभाविक सी बात है मरेगी नहीं, ठीक है। तो कीट नियंत्रण की प्रक्रिया द्वारा इन आसानी से मतलब मेरे कहने का तात्पर्य हो रहा है कि इन कीट का नियंत्रण करने के लिए कुछ ऐसे अपने को उपाय खोजने होंगे, कुछ ऐसे प्रयोग करने होंगे जिससे इनको अपने नियंत्रण में ला सकें। दोस्तों, कुछ पहलू ऐसे हैं जिन पर अपन प्रकाश डालने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, फलों एवं सब्जियों में मक्खियों के अंडे तथा पिल्लू पाए जाते हैं, अतः इनको तोड़कर अलग कर देना चाहिए तथा एकत्रित करके ज़मीन के दो फीट गहराई में दबाकर नष्ट कर देना चाहिए। बागों एवं खेतों में फसल के अलावा अनावश्यक पौधे और खरपतवारों को नष्ट कर सफाई करनी रखनी चाहिए, क्योंकि ये पौधे व्यस्त मक्खियों का आश्रय स्थल होते हैं। दोस्तों, तीसरा कारण, कभी-कभी फल वृक्षों पर कुछ फल रह जाते हैं, ये मक्खियाँ की संख्या वृद्धि में अत्यधिक सहायक होते हैं, अतः कोई भी फल पेड़ पर लंबे समय तक नहीं रहना चाहिए पकने के बाद में। दोस्तों, आगे फल एवं सब्जियों को कपड़े या कागज़ के थैले में द्वारा ढक कर रखना चाहिए। मानो कहीं पर अपन रख रहे हैं, कहीं रह जाए ऐसा तो कुल मिला के वहाँ खेत पे छोड़ना नहीं चाहिए, सबसे सीधी बात ये है, ठीक है। अब दोस्तों आगे बात करें अपन इनके प्यूपा, जो फल मक्खी का प्यूपा होता है ना, मिट्टी में निष्क्रिय अवस्था में पड़े रहते हैं। गर्मियों में अप्रैल मई में खेत की गहरी जुताई कर खुला छोड़ देने से ये नष्ट हो जाते हैं तथा कुछ प्यूपा बाहर आ जाते हैं। तो जो पक्षी होते हैं ना, चिल्ली हुई अपने सॉरी चिड़िया हुई, बगुले हुए और जो भी जानवर खेतों के अंदर घूमते हैं ना, तो अपन जब इन खेत गहरी जुताई करेंगे तो प्यूपा बाहर आ जाएंगे और कुछ धूप से नष्ट हो जाएंगे, और जो बाहर आ जाएंगे तो उनको ये जानवर खा के ख़त्म कर देंगे। अब यह हो गया दोस्तों गर्मी की बात। अब अपन शीत में, शीत ऋतु जो होते हैं ना, सर्दियों के दिन होते हैं ना, उस समय शीत ऋतु में प्राय तापमान कम होने के कारण ये मक्खियाँ झाड़ियों में या पेड़ों की पत्तियों पर, निचली सतहों पर काफ़ी संख्या में एकत्र हो जाती है। यह इनको आसानी से नष्ट किया जा सकता है। आगे दोस्तों, कुछ फल ऐसे जैसे आम, पपीता, केला आदि के पकने से पूर्व तोड़कर इनको मक्खियों के आक्रमण से बचाया जा सकता है। मतलब अपन जो पौधा होता है ना, उस पर वहाँ तक इंतज़ार नहीं करें कि फल पकेगा उसके बाद में अपन तोड़ेंगे। इससे पहले जब पकने की कगार पे होना उसमें तोड़ लेना चाहिए, क्योंकि इनमें आम, पपीता, केला ये जो रहते हैं ना, इनमें फल पकने के बाद में ये अंडे देती है। <clears throat> कुछ फल तो ऐसे पक के पकने के बाद में देती है। फिर आगे देखते हैं दोस्तों, फल मक्खियों में रासायनिक नियंत्रण है तो लगभग 500 ग्राम गुड़ 50 लीटर पानी में घोल बना लें। अब इससे 100 मिली मेलाथियान 50 ईसी जो आता है ना, डालकर अच्छी तरह मिला दें। इस गोल का सात दिन के अंतराल में दो से तीन बार छिड़काव करें, क्योंकि दोस्तों जब गुड़ उसमें मिलाएँगे ना तो इस गुड़ के जो खुशबू से ये मक्खियाँ आकर्षित होगी और फिर जब वहाँ खाने बैठेगी तो जो दवाई का स्प्रे रहेगा ना, उससे ये ख़त्म हो सकती है। प्रलोभक द्वारा भी फल मक्खियों को आकर्षित कर नष्ट किया जा सकता है। मिथाइल यूजिनॉल एक मिली के साथ में मेलाथियान पचास ईसी का एक मिली मात्रा में मिला लें। इस मिश्रण को रुई में भिगोकर चौड़े मुंह के बर्तन या बोतल में रखकर पेड़ के नीचे छांव में लटका दें, तो मक्खियाँ इससे से आकर्षित होकर आ जाती है और कीटनाशक के संपर्क में आकर मर जाती है। दोस्तों ये ये जुगाड़ अपने इस तरह के जुगाड़ हैं तो इससे अपने मक्खियों को आकर्षित करना पड़ता है, तो इससे फिर ये मर जाती है। दोस्तों आगे कुशामंड मक्खी के नियंत्रण हेतु मिथाइल यूनिजोल के स्थान पर क्यूल्यूर, दोस्तों मेन जो अपना देसी जुगाड़ है ना, इसकी बात कर रहा हूँ मैं, क्यूल्यूर का प्रयोग करना चाहिए। नर फल मक्खी को फेरोमोन ट्रैप के द्वारा पकड़कर नष्ट कर दिया कर दिया जाता है। इसके लिए 20-25 फेरोमोन ट्रैप प्रति हेक्टर लगाए जाते हैं। फलों और सब्जियों में कीट प्रतिरोधी किस्मों की बुआई की जानी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये तो कुछ अपने जो देसी नुस्खे, देसी नुस्खे नहीं है तो कुछ रासायनिक और <clears throat> जो अपन पहले करते आते हैं वही नुस्खे हैं, लेकिन मक्खियों को इनको क्या आकर्षित करना पड़ता है। और उसी संदर्भ में दोस्तों एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको। अपने ये अमरूद के पौधे देख रहे होंगे, इनमें अभी कुछ फल लग रहे हैं और कुछ फूल भी आ रहे हैं, नई डोरियाँ पनप रही है, कैमरा फोकस नहीं हो पा रहा है, देख पा रहे होंगे दोस्तों आप, ठीक है। तो अब इनके लिए क्या अपने को पहले से प्रबंधन करके रखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये इस टाइप के जो फल होते हैं ना, इनके अंदर ये अंडे पहले दे देते हैं और फिर इनमें सड़न होकर कीड़े पड़ने लग जाते हैं। तो दोस्तों इस खेत में लगभग एक बीघे के अमरूद की फसल है, इनमें मैंने फेरोमोन ट्रैप लगा रखे हैं, जिसमें देख सकते हैं आप ये वाले हैं। और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी, ये जो ट्रैप देख पा रहे हैं आप, और दोस्तों इसके अंदर ऊपर कुछ मक्खियां भी आपको दिख रही होगी, उड़कर भाग गई है वो, और एक दो मक्खियां बैठी हुई है, देख पा रहे होंगे आप। बाहर इसके अंदर ल्यूर जो लगा हुआ ना, इससे वे बैठी हुई है। दोस्तों बता दूं मैं आपको, इसके अंदर यहाँ तक मक्खियां भरी पड़ी हुई है।
दोस्तों ये जो ट्रैप देख रहे हैं ना आप, कैमरा फोकस नहीं हो पा रहा है, इसमें चॉकलेट है जो ल्यूर बंधे हैं ना, तो इनसे कुछ मक्खियाँ, इसको मैंने खोल लिया था, देखो कुछ मक्खियाँ बैठी हुई है। और दोस्तों आप ताजुब करोगे, ये सारी फल मक्खियाँ हैं। कैमरा फोकस क्यों नहीं हो रहा भाई, एक सेकंड में आपको कैमरा फोकस करके इसकी क्लियर बताता हूँ। दोस्तों देखिए ये मक्खियाँ, सारी फल मक्खियाँ हैं ये, और डिब्बा देख लो कितना भरा हुआ है, ये मक्खियों से भरा हुआ है, देख पा रहे होंगे आप। तो यदि सारी फल मक्खियों का अटैक अपने फसलों के अंदर होगा, चाहे अमरूद हुआ, पपीता हुआ, लौकी हुई, करेला हुआ, टिंडी हुई, तरबूज हुआ, खरबूज हुआ, आम हुआ, तो ये एक डिब्बे के अंदर ये कंडीशन है, देख सकते हैं आप। तो मैंने ऐसे सात आठ डिब्बे लगा रखे हैं और लगभग सारे इसी कंडीशन में भरे हुए हैं। मैं आपको बताऊंगा एक एक करके। तो दोस्तों देखो ये एक मक्खी बाहर बैठी हुई है, कैमरा फोकस नहीं होगा तो क्या होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये शायद आपको सबूत मिल गया होगा कि इनको करना कितना ज़रूरी है, बाकी फसल अपने हाथ लगने वाली नहीं है। दोस्तों मैं आपको बाकी के ट्रैप भी बताता हूँ। दोस्तों देख पा रहे होंगे आप, कुछ मक्खी बैठी हुई है, देखो और आ रही है, मतलब इतना ज़्यादा प्रकोप है इनका कि हद से ज़्यादा। चलो आपको मैं दूसरा ट्रैप भी बताता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए, वीडियो में बने रहेगा। दोस्तों एक ट्रैप मैंने यहाँ पपीता का यहाँ लगा रखा, तो बीच बीच में खाने के लिए पपीते बो रखे हैं। दोस्तों देख पा रहे होंगे इसमें यहाँ तक ये भरा हुआ है, इतनी फल मक्खियाँ हैं। इस तरह से मैंने सात आठ ट्रैप लगा रखे हैं, सारे में यही कंडीशन है। चलो एक और बता देता हूँ मैं आपको, फिर वीडियो का एंडिंग करेंगे अपन। दोस्तों एक ट्रैप मैंने यहाँ लगा रखा था और इसकी हालत देख आपको ताजुब होगा। दोस्तों देख पा रहे हैं ये पूरा भर गया है, इसके अंदर जाने की अब गुंजाइश भी नहीं रही, इतनी मक्खियाँ। कैमरा फोकस क्यों नहीं हो रहा है होगा, देख पा रहे होंगे आप, मतलब पूरा भर गया है, इसके अंदर अब अंदर जाने की गुंजाइश भी नहीं रही, इतनी मक्खियाँ इसके अंदर आ गई। इसको अभी तुरंत खाली करना पड़ेगा। एक सेकंड में आपको थोड़ा धूप में रखे, देखिए मतलब पूरा भरा हुआ है यहाँ तक, जहाँ तक ढक्कन अंदर इसके जा सकता ना वहाँ तक भरा। ये वजन से डोरी टूट गई, मतलब इतनी मक्खियाँ भरी है इसके अंदर। दोस्तों तो इस तरह से अपन जैविक तरह के कह सकते हैं या फेरोमोन ट्रैप लगाकर अपन इन मक्खियों से बच सकते हैं। बहुत ज़्यादा अटैक है। दोस्तों, ये इस तरह के ल्यूर के जो मिक्स किए हुए आते हैं, ये अभी मैंने एक डिब्बा खाली किया है दोस्तों, और ताजुब होगा आपको, देखिए मक्खियाँ, सारी फल मक्खियाँ हैं। कितनी मात्रा में एक डिब्बे के अंदर इतनी फल मक्खियाँ हैं, तो दोस्तों फसल में कितना अटैक होगा आप खुद एक आइडिया लगाइए। ये फल मक्खियों का ढेर है, मैंने इस डिब्बे से खाली किया है, ये अभी पूरा भरा हुआ था ना इससे। तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, और जो चैनल पर पहली बार है ना वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।